नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नैना और आप देख रहे हैं न्यूस 31 उत्राखंड उत्राखंड में सरकार ने कोविट कर्फ्यू के दौरान एक जून से लोगों को बड़ी रियायत दी है जिसमें सरकार की और से कोविट कर्फ्यू में कई तरह के बदलाव किये गए हैं और इन बदलावों का विपारियों और आम लोगों को बड़ा फायदा होने वाला है तो क्या है ये रियायते चलिए आपको भी बताते हैं राजमे कोविट के मामले घटने के साथ ही अब सरकार धीरे धीरे लोगों को रियायत देने के मूड में नजर आ रही है वहीं लगातार कोविट कर्फ्यू मिलने वाली धील को लेकर चल रहे कयासों पर भी सरकार ने नए नियम जारी करके विराम लगा दिया है दरसल उत्तरा खंड में सरकार की ओर से कोविट कर्फ्यू को एक हफ़ता और बढ़ाने का फैसला लिया गया है लेकिन इस बार फर्क ये है कि सब्ताह में दो दिन दुकाने खुलेंगी जिसमें एक जून और पांच जून को परचून की दुकाने खोली जाएंगी जबकि सरकार की ओर से दुकानों को खोलने का समय भी बढ़ाया गया है जिसके बाद अब सब्ता हमें दो दिन सुभे आट बजे से दोपहर बाद एक बजे तक पर्चून की दुकाने खोले जाने का फैसला लिया गया है जिससे व्यापारियों और आम लोगों में बड़ी राहत देखने को मिली है उत्राखर्ण में कोविट के मामले घटने के बाद सरकार की और से लगातार लोगों को धील दिये जाने की तैयारिया की जा रही है हलाकि इन रियायतों में कोविट के नियम भी शामिल है और इसके अनुसार कोरोना संक्रमत इलाकों में भी नियम पहले जैसे बने रहेंगे लेकिन उन इलाकों में जहां कोरोना के मामले नहीं है उनके लिए ये नई गाइडलाइन बड़ी राहत की बात बनकर सामने आई है